रामलला हम आएँगे, मंदिर वही बनाएँगे, धारा 370 हटाएँगे, समान नागरिक कानून बनाएँगे, ऐसे तमाम जुमलों और भाषणों के सहारे जो है केंद्र में स्थापित भारत की वर्तमान बीजेपी सरकार जो है लगातार एक एक करके अपने सभी चुनावी वादों को पूरा कर रही है। बात अगर करें धारा 370 हटाने की, जिसको लेकर हमेशा जो विपक्ष है वो हमेशा मजाक उड़ाता था। बहुत सारे ऐसे लोग, बहुत सारी ऐसी अंतर्राष्ट्रीय मीडिया जो इस बात को लेकर व्यंग्य करती थी कि भारत में कश्मीर वैली से पूरे जम्मू कश्मीर संभाग से धारा 370 को हटाना किसी भी सरकार के बस की बात नहीं है, भले ही वो मोदी सरकार हो या फिर कोई और। लेकिन मोदी सरकार माने ही जाते हैं अपने दृढ़ फैसलों के लिए। अपने कह सकते हैं कि एक ऐसा फैसला लेने जो कि सबको चौंका देते हैं। बहुत ही एक उनका अपना एक हार्ड फेलोशिप है और वो हमेशा जो है लोगों को अपने वादे समय समय पे पूरा करते रहते हैं। और पिछले साल 9 नवंबर 2019 को जब धारा 370 अचानक से हटा दिया गया था, उस लोग जो है उनके विरोधियों के होश उड़ गए थे। और वैसे सभी देशभक्त लोग जो कि जन्मों से, सालों से इस खबर को सुनने के लिए जो है वो बेचैन थे, उनकी आत्मा उस दिन बिल्कुल तृप्त हो गई। ये कहना गलत नहीं होगा कि मोदी सरकार अपनी वादों के पक्के हैं। वो जो बोलते हैं, जो उनकी चुनावी वादे होते हैं, वो अगले इलेक्शन से पहले पहले तक वो उसे हर हाल में पूरा करने की कोशिश करते हैं, ताकि जब अगली बार वो फिर से जनता के बीच में जाए तो लटका हुआ मुँह लेकर नहीं, बल्कि अपनी उपलब्धियों को गिनाकर वहाँ पे फिर से वोट मांगने का उनके सामने जो है आग्रह कर सकें। और इन्हीं सभी के बीच जो कि लगभग कह सकते हैं 500 सालों से जिसका इंतज़ार था, हम सभी सनातनियों को या फिर देश विदेश के सभी हिंदुओं को जो है, जो कि अपने जीते जी अयोध्या में जहाँ प्रभु श्री राम का जन्म हुआ था, वहाँ पे एक भव्य राम मंदिर का निर्माण या फिर भव्य राम मंदिर देखना चाहते थे, वो जो है उनका सपना बिल्कुल पूरा होने के करीब करीब है। ये कह सकते हैं कि लगभग सपना पूरा हो गया, बस सब फॉर्मेलिटी ही बाकी है, क्योंकि जो भी कानूनी दाव पेच थे, जो भी कोर्ट कचहरी के मुकदमे थे, वो सभी खत्म हो चुके हैं। और फाइनली जो है देश के ये परम यशस्वी प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र दामोदर दास मोदी जी दो अगस्त 2020 को जो है इसकी आधारशिला रखने वो खुद जो है अयोध्या जा रहे हैं। सरयू तट पे जो आगामी राम मंदिर का एक भव्य राम मंदिर का निर्माण होना है, उसकी नींव जो है खुद प्रधानमंत्री जी अपने हाथों से रखेंगे और साथ ही साथ एक कड़ा संदेश देंगे अपने विरोधियों को कि ये मोदी सरकार है, ये अपने वादों के पक्के हैं, ये जो भी लोगों को सपने दिखाती है वो सपने जो है हर हाल में पूरे करती है। उसके लिए भले ही कितना भी टाइम भले लग सकता है, लेकिन उनका जो एक हार्डशिप, उनका जो एक प्रयत्न होता है वो हमेशा जारी रहता है। बात करें सेना को वन रैंक वन पेंशन जो कि काफ़ी दिनों से अटका हुआ था, बहुत सारी सरकारें थी जो उसको लटकाते रहती थी, उसको पूरा करने का काम मोदी जी ने किया। और चीन जैसे ताकतवर देश जिससे कि लगभग सभी दुनिया डरती है, और हमारे पूर्व प्रधानमंत्री श्री पंडित जवाहरलाल नेहरू जी ने तो सरेंडर ही कर दिया था मानो उनके सामने, और चीन को हमेशा वो बड़ा भाई कहते आए थे और संयुक्त राष्ट्र में जो अस्थायी समिति का जो एक मेंबरशिप होता है जो कि भारत को मिल रहा था, इतनी बड़ी उपलब्धि को उन्होंने जो है अपने बड़े भाई के कदमों पे डाल दिया कि नहीं, चीन हमारा बड़ा भाई है, उसे ही मिलना चाहिए। और एक तरीके से उन्होंने सांप पालने का काम किया और वो सांप जो है चीन, वो है बार बार हमें डसता रहता है। लेकिन पहली बार ऐसा हुआ है आज़ाद भारत के इतिहास में कि चीन को अपने कदम वापस लेने पड़े हैं मोदी सरकार के कुशल नेतृत्व के कारण ही। ऐसे में हम सभी भारतीय जो हैं अभी बहुत सारी चुनौतियों से घिरे हुए हैं, लेकिन कहीं ना कहीं मन में एक आत्मविश्वास है, मन में कहीं ना कहीं एक संतोष है कि नहीं, जिसे हमने चुना है अपने लीडरशिप के लिए, वो व्यक्ति इस काबिल है जो हमें सारी मुसीबतों से बचा लेगा, हमें वो सारे जो है सपने दिखाए थे वो सभी सपनों को पूरा करेगा। और इस हिसाब से अगर बात करें तो मोदी जी बराबर जो है उन सभी अपने वादों को पूरा कर रहे हैं। और वैसे तमाम लोग जो अपनी ज़िंदगी में जो है भगवान श्री राम का जन्म स्थान अयोध्या में एक भव्य राम मंदिर को देखना चाहते थे, उनका सपना लगभग पूरा हो चुका है। और आगामी दो अगस्त को जो है प्रधानमंत्री जी वहाँ पे जिसको भूमि पूजन बोलते हैं वो किया जाएगा। और लगभग ढाई से तीन वर्षों के बीच में लगभग 150 एकड़ में सरयू तट के किनारे आपको एक भव्य राम मंदिर देखने को मिलेगा और 2025 आते आते तक इसकी ओपनिंग भी हो जाएगी। तो एक बार फिर से सभी हिंदू भाइयों को बहुत बहुत बधाई। वही वो सभी राम भक्तों को जिनकी आंखें तरस गई थी अपने प्रभु श्री राम के मंदिर को देखने के लिए, और उन तमाम सभी देशवासियों को, क्योंकि हिंदू के सिर्फ प्रभु श्री राम सिर्फ हिंदुओं के भगवान नहीं है, ये पूरे विश्व के भगवान हैं, पूरी दुनिया के, पूरे ब्रह्मांड के भगवान हैं। ऐसे में उस सभी हिंदुस्तानियों को बहुत बहुत बधाई। और एक तरीके से एक तरीके से हम कह सकते हैं कि एक सिर्फ ट्रेलर है कि मोदी जी जो बोलते हैं वो करते हैं। आने वाले दिनों में और भी जितने भी सपने हमें दिखाए गए थे, मैं आशा ही नहीं, मैं पूरी उम्मीद करता हूं कि वो सभी पूरे होंगे। ज़रूरत है तो हम सभी को धैर्य रखने का, ज़रूरत है तो हम सभी को अपनी सरकार पे भरोसा रखने का। तो I hope guys कि आप सभी को इस खुशखबरी से काफ़ी ज़्यादा खुशी हुई होगी जितनी मुझे हो रही है कि आ, आ, आगामी पाँच सॉरी दो अगस्त को जो है भूमि पूजन होने जा रहा है। तो चूंकि अभी कोरोना का टाइम चल रहा है तो बहुत सारे लोग वहाँ पे आमंत्रित नहीं हैं। अगर बाकी दिन होता तो वहाँ पे तो भीड़ जन सैलाब लगना तय ही था, लेकिन चूँकि चूँकि अभी सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करना अति आवश्यक है, जिस वजह से जो लोग आम लोग उसमें शरीक नहीं हो पाएंगे। लेकिन जब प्रभु श्री राम के मंदिर का भव्य ओपनिंग होगा उस दिन तो सभी भक्त वहाँ पे जरूर पहुँचेंगे और मैं भी जरूर पहुँचूंगा। So guys, I hope you like this video. So don't forget to give a big like and your valuable comments, whatever you want to give. And अगर आप चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ साथ उस बेल बटन को प्रेस कर दीजिए ताकि इन फ्यूचर जब भी मैं कोई नया वीडियो अपलोड करूं तो आप मेरा कोई वीडियो जो है मिस ना कर सकें।